नमस्कार, मैं डॉक्टर श्रद्धा वशिष्ठ आपका Sabkishiksha में बेहद स्वागत करती हूँ। Nursery केजी और पहली कक्षा की सेकंड लिस्ट EWS-DG और children with special needs category के बच्चों की निकल चुकी है और इस संबंध में मैं आपके लिए जानकारी लेकर आई थी। मैंने आप सभी को बताया था कि 5 सितंबर तक दूसरी लिस्ट के एडमिशन होएंगे और 5 सितंबर दोपहर एक बजे तक ही होंगे। उसके बाद दूसरी लिस्ट के बच्चों का एडमिशन नहीं हो पाएगा। और यह जानकारी आज मैं फिर से आपके लिए लेकर आई हूँ क्योंकि 5 सितंबर कल है और मैं चाहती हूँ कि अगर आपके बच्चे का नाम दूसरी लिस्ट के तहत आया है तो आप जल्दी करें, इस महत्वपूर्ण समय को गंवाए ना। साथ ही जो कागजात आपको एडमिशन के लिए चाहिए होंगे वह होंगे प्रिंट आउट जो आपने फॉर्म भरा था उसका, बच्चे की दो फोटोग्राफ्स, बच्चे का आधार कार्ड की कॉपी अगर है तो, नहीं है आधार कार्ड बच्चे का तो कोई बात नहीं, माता पिता के आधार कार्ड की कॉपी, बच्चे के जन्म प्रमाण पत्र की फोटोकॉपी और फोटोकॉपी पर आप अपने हस्ताक्षर कर दीजिएगा, सिग्नेचर। घर के पते की फोटोकॉपी, उसके ऊपर भी आप अपने हस्ताक्षर कर दीजिएगा, किस पर? फोटोकॉपी पर। साथ ही आपके पास E W S category, D G category या फिर children with special needs category का क्या कागजात है उसकी फोटोकॉपी और फोटोकॉपी के ऊपर हस्ताक्षर कर दीजिएगा। अगर बच्चा किसी लीगल गार्जियन के पास रहता है, माता-पिता के पास ना रहकर किसी और के पास रहता है और वह कानूनी तौर पर उनके लिए फैसले ले सकता है तो उसकी भी एक फोटोकॉपी लगेगी उस कागजात की और उसकी फोटोकॉपी के ऊपर आप हस्ताक्षर कर दीजिएगा। साथ ही आपके पास यह सभी जो मैंने कागजात बताए हैं उनके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स भी होने चाहिए। अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन है, शंका है, स्कूल से परेशानी है, आप ऑलरेडी स्कूल के चक्कर लगा रहे हैं और आपको लग रहा है कि दाखिले में परेशानी आ रही है तो आप डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन के number nine eight one eight one five four zero six nine, फिर से बोलना चाहूँगी nine eight one eight one five four zero six nine पर कॉल करें सुबह दस से शाम पाँच बजे के बीच। और इस बात को हमेशा याद रखिएगा कि जब आप कोई भी शिकायत दर्ज करवाएंगे तभी आपके हक में फैसला होगा। बिना शिकायत दर्ज करवाए सिर्फ यह सोच लेना कि हमारे साथ गलत हो रहा है, यह ऐसा होना चाहिए था या ये वैसा होना चाहिए था, सोचने का कोई फ़ायदा नहीं है। अगर आपको लगता है आप सही हैं और आपके साथ सही नहीं हो रहा है, आपके साथ गलत हो रहा है, तो इसकी शिकायत दर्ज करवाइए। याद रखिएगा बहुत से ऐसे बच्चे हैं जिनके दाखिलों में परेशानी आती है, डीओई का जब हस्तक्षेप होता है तो उन बच्चों को दाखिला मिलता है। उम्मीद करती हूँ जानकारी से आपको लाभ होगा। और जाते जाते फिर से कहना चाहूँगी कि आप कृपया करके मेरे लिए वोट दीजिए, आपके वोट का मुझे इंतज़ार रहेगा। मुझे डॉक्टर श्रद्धा वशिष्ठ की इजाज़त दीजिए। नमस्कार।